नमस्कार दोस्तों, Eckovation आपके लिए लाया है newspaper editorial analysis Indian Express newspaper का 10 मई के लिए। मैं हूं Apoorv Mishra. If you are looking for this analysis in English, you can click the link in the description below. अगर आप द हिंदू Newspaper का Analysis देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं Eckovation पर मेरा स्टडी ग्रुप ज्वाइन करके, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप मुझे अपने सभी सभी सवाल ईमेल कर सकते हैं और आप मुझसे facebook पर भी कनेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो का बेस्ट को के ज़रिए बेस्ट लर्निंग करने के लिए आप अगर अपने हाथ में Newspaper रखेंगे तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। तो आज का जो पहला ये तीसरा आर्टिकल है और ये नीचे वाला एडिटोरियल आर्टिकल ये आपके लिए यूज़फुल नहीं है। जो लीड ओपिनियन आर्टिकल है ये एक पाकिस्तानी जर्नलिस्ट ने लिखा है, मिलिट्री साइंटिस्ट ने लिखा है और पॉलिटिकल कमेंटेटर जो हैं। तो ये आर्टिकल ओवरऑल बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको नहीं देगा, लेकिन क्योंकि इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस हमेशा आपके पेपर के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे तो इसे क्विकली रीड कर लें। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कुछ इसमें से आप उठा सकते हैं उन्हें मैंने हाईलाइट कर रखा है, तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं। जो एडिटोरियल आर्टिकल है पहला, वो जस्टिस कर्नन का जो इशू है उसके कंटेक्स्ट में है। तो ये आर्टिकल सिलेबस वाइज बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको कुछ देता नहीं है, इसलिए इसको क्विकली रीड कर लें और इससे आप नेक्स्ट आर्टिकल पे आगे बढ़ सकते हैं। जो अगला आर्टिकल है वो RBI ने रिसेंटली एक ऑर्डिनेंस पास, गवर्नमेंट ने एक रिसेंटली ऑर्डिनेंस पास किया है RBI को एम्पावर करने के लिए कि वो कड़े मेजर्स ले सकते हैं जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं एनपीएस, उनको रिजॉल्व करने के लिए। ये आपके सिलेबस के GS paper three Indian economy portion से डायरेक्टली लिंक्ड है। इश्यूज रिलेटेड टू ग्रोथ जो सिलेबस पॉइंट है uh, उससे लिंक्ड है। ये आर्टिकल uh, बात करता है कि जो एग्जिस्टिंग स्टॉक है एनपीएस का वो बना कैसे, बहुत ही ब्रीफ में डिस्कस करता है। और साथ ही ये आर्टिकल डिस्कस करता है कि जो ऑर्डिनेंस प्रपोज्ड है वो RBI को कैसे हेल्प करेगा इन सारे नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को रिजॉल्व करने में, जो कि ओवरसाइट कमिटीज़ का पॉइंट है इसमें। इस आर्टिकल में मैंने हाईलाइट करे हुए हैं वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, आप उन, उन इस आर्टिकल को रेफ़र कर सकते हैं। इस वीडियो को पॉज करके आप अपने Newspaper में इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। और जो चैलेंजेस होते हैं बैंकर्स के लिए, जो भी कड़े फैसले लेने होते हैं, खासकर कि ऐसा फैसला कि भाई ये आदमी मुझे जो लोन मैंने इसको दिया था वो तो मुझे लौटा नहीं सकता, तो उसका अगर मुझे दस रुपये नहीं लौटा सकता तो आठ रुपये ही लौटा दे, शून्य रुपये लौटाने से तो बेहतर ही है। लेकिन ऐसा फैसला जब वो लेता है तो उसके ऊपर सीबीआई और तमाम तरह की इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज आ जाती हैं उस ऑफिसर के सर पे जिसने कि ये फैसला लिया था। तो वो इंडिपेंडेंस देने के लिए ही ये ऑर्डिनेंस पास किया गया है।
तो लॉन्ग टर्म सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं एनपीएस के, वो टुवर्ड्स इस आर्टिकल के आखिरी में जो पार्ट हाईलाइटेड है उसमें डिस्कस किया गया है, जो कि स्पेसिफिकली ये गवर्नेंस रिफॉर्म्स जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स में होना चाहिए उसकी बात कर रहा है। बिना उसके ये सुधार पॉसिबल नहीं है। फाइनली ये आर्टिकल डिस्कस करता है कि ऐसे ऑर्डिनेंस से रिस्क क्या हो सकते हैं। तो RBI की रेपुटेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और ये ऐसे इंडिपेंडेंट जो डिसीजंस हैं एन एनपीए को रिजॉल्व करने के लिए, उसमें अगर RBI की दखलंदाजी होगी तो RBI बड़े लेवल पे फैसले नहीं कर पाएगा। कायदे से ये हर बैंक को अपने लेवल पे फैसला लेना चाहिए, लेकिन क्योंकि सिचुएशन एक्स्ट्राऑर्डिनरी है इसलिए ये फैसला लिया गया है, पर इससे RBI की रेपुटेशन को लॉन्ग टर्म में रिस्क भी है। तो इस पूरे इशू के ऊपर ये सवाल हो सकता है। आप इस वीडियो को पॉज करके इस सवाल को नोट डाउन कर सकते हैं और सही समय मिलने पर उसे अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगले पेज की तरफ जाएं तो जो एनिमल फार्म वाला आर्टिकल है वो आपके लिए यूज़फुल नहीं है। जो unity of the services article है ये joint doctrine of Indian armed forces जो हाल ही में रिलीज़ हुई है एक महीने पहले, उसके कंटेक्स्ट में है। ये आपके सिलेबस के जीएस पेपर थ्री इंटरनल सिक्योरिटी से लिंक्ड है, various security forces and their mandate. ये आर्टिकल जो पूरा एक सुझाव है कि एक जॉइंट कमांड होना चाहिए तीनों आर्मीज, तीनों जो विंग्स हैं, एयरफोर्स, मिलिट्री और नेवी, इनको ज्वाइन कर दे और उनके इन तीनों के ऊपर एक जॉइंट कमांड हो। उस पूरे सुझाव को क्रिटिक कर रहा है कि ऐसी कोई ज़रूरत है नहीं। जब से भारत आज़ाद हुआ है उसके बाद से कई बार ऐसी सिचुएशंस आई जब भारत को युद्ध लड़ना पड़ा और कभी उसकी ज़रूरत महसूस नहीं आई, नहीं हुई। इनफैक्ट एग्जांपल बता रहा है श्रीलंका में जब भारत गया 1980 के दशक में तो ऐसा जॉइंट कमांड बनाया गया था और ऐसे जॉइंट कमांड से तब वहाँ पे हिंड्रेंस पैदा हुआ, रुकावटें पैदा हुई। और इस सबको इस आर्टिकल में डिस्कस किया है। जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैंने आपके लिए हाईलाइट कर रखे हैं। इस इशू के ऊपर जो सवाल पॉसिबल है वो ये हो सकता है। इस वीडियो को आप पॉज करके इसे नोट डाउन कर सकते हैं और इसे आप सही समय मिलने पर अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो यह आज का अखबार है। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा तो इस वीडियो को आप प्लीज़ लाइक करें और अगर आपको लगता है कि आपके दोस्तों के लिए यूज़फुल हो सकता है तो प्लीज़ उसे शेयर करें। अगर आप मेरे सारे वीडियो ब्लॉग्स से अप टू डेट रहना चाहते हैं तो इस चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप चाहते हैं कि वीडियो अपलोड होते ही आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए तो बेल आइकन जो है यूट्यूब पर उसको दबाएं। इन सारे आर्टिकल्स पर डिटेल्ड डिस्कशन के लिए और दूसरे इश्यूज़ के बारे में जो जो कि UPSC के हैं उस पर डिस्कशन के लिए और फ्री मॉक टेस्ट्स के लिए, प्रीलिम्स के लिए भी, मेंस के लिए भी और उन सब के Analysis के लिए आप मेरे स्टडी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं Eckovation पर। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।